लेकिन अच्छानक युविका चौदरी के अविक्षन के बाद इसका दी एंड हो गया मगर आब एक बार फिर से एक नई लफ स्टोरी की शुरुआत होने जा रही है प्रिंस और युविका के बाद अब आपको रिशाब और दिगांगना की लब स्टोरी देखने को मिलेगी बिग बॉस हाउस में जब रिशाब ने वाइल कार्ड कंटेस्टन के तौर पर अपनी एंट्री की थी और इससे सबसे ज्यादा परिश्रान कोई घर में नज़रा रहा था तो वो दिगांगना ही थी होती भी क्यों ना? रिशाब के साथ उनकी कड़वी यादे जजुडी थी बात 2013 की है जब कुबूल है नाम के शो की शूटिंग के दौरान दोनों की बीच एक बड़ी जड़ाप हो गई थी मामला तो पलिस तक भी पहुँच गया था इस पूरे इंसिडन के बाद गांगना को इस शो से अपना हाथ धोना पड़ा मगर अब इतनी कड़वाहट के वावजूद ये दोजानी दुश्मन अब एक अच्छे दोस्त बनते नजरा रही है दिन बदन अब इनके बीच की बॉन्डिंग बढ़ती ही जा रही है यही नहीं दोनों को तो अब एक साथ जॉली टाइम स्पैन करते हुए भी देखा जा सकता है इन फाक्ट घरवाले तो अब इनकी बॉन्डिंग को देख इन्हें डिग्री भी बुलाने लगे हैं वैसे कहने के लिए तो अब ये दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त हैं मगर इन्हें देख कर अब कोई नहीं कह सकता कि इनकी दोस्ती अब सिर्फ दोस्ती तक ही रहेगी आपको तो पताई है कि बिग बॉस की घर में कुछ भी हो सकता है क्या पता कि कब और कैसे इनके बीच की दोस्ती फ्यार में बदल जाए वैसे आप इन दोनों की इस unusual bonding को देखकर क्या कहना चाहते हैं पोस्ट करें हमें अपने comments और Big Boss के हर update के लिए बने रहे हमारे साथ